हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक न्यू रेसिपी। इसे बनाना काफ़ी आसान है। इसे आप इवनिंग स्नैक्स पे आप बना सकते हो काफ़ी आसानी से। इसे बनाने के लिए आपको किसी भी बर्तन में आपको थ्री ग्लास के अकॉर्डिंग आपको वाटर लेना है। उसके बाद आपको इसमें वन स्पून ऑयल लेना है और इसके बाद आपको लेना है वन स्पून सॉल्ट लेना है और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे तब तक गैस पे रखना है जब तक इसमें हल्का हल्का बॉयल आना स्टार्ट नहीं हो जाए। जब इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो जाएगा तो हम आगे का प्रोसेस करेंगे। देखिए इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें सारे pasta को, मैंने एक बाउल के अकॉर्डिंग pasta लिया है। ये दो लोगों के लिए सफिशियंट है, दो लोग इसमें आसानी से खा सकते हैं और इसे बॉयल होने के लिए रखना है। अब हम दूसरे पैन लेंगे और इसमें टू स्पून के अकॉर्डिंग ऑयल लिया है और इसमें मैंने गार्लिक यूज़ किया है और ये अच्छे से फ्राई होने लगेगा तो मैं इसमें सारे वेजीज़ को डालने वाली हूँ। तो इसमें आप प्याज, शिमला मिर्च, आ, गाजर, आपको जो भी पसंद हो वो आप इसे डाल सकते हो। और दूसरे तरफ आप देख सकते हो कि मैंने ये pasta को बॉयल करने के लिए रखा है। तब तक ये वेजीज फ्राई होगा तब तक ये pasta भी बॉयल हो जाएगा। तो इसे चेक कैसे करेंगे, तो आप एक स्पून में ले लीजिए, इसे कट कीजिए। अगर ये आसानी से कट हो जाता है मतलब आपका pasta रेडी हो चुका है। अब हम इसे किसी भी स्टेनर में डाल लेंगे और इसमें पानी रखेंगे ताकि ये ओवर कुक नहीं हो। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो ये पानी, ठंडा पानी डालने से ये ओवर कुक नहीं होगा। उसके बाद आप देखेंगे कि मेरी वेजीज जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो इसे हम किसी भी प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद उसी पैन में हम थोड़ा सा घी लेंगे। आप चाहो तो बटर भी ले सकते हो, बटर से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। मैं वन स्पून के अकॉर्डिंग घी ले रही हूँ। घी में ही सारे मेथड को मैं करने वाली हूँ। उसमें भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मुझे घी के साथ खाना बहुत पसंद आता है, इसलिए मैं घी यूज़ कर रही हूँ। आप इसमें बटर यूज़ कर सकते हो। अब मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ थ्री टेबल स्पून के अकॉर्डिंग मैदा यूज़ कर रही हूँ और इसे काफ़ी अच्छे से रोस्ट करना है आपको घी के साथ। तो काफ़ी अच्छे से आपको मिक्स करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स नहीं पड़े और काफ़ी आसानी से ये सारे जो मैदा है वो घी में अच्छी तरह से मिल जाए। जब इसका हल्का हल्का कलर चेंज होने लगेगा तब हम इसमें यूज़ करेंगे वन ग्लास ऑफ मिल्क और मिल्क को इसमें डाल देना है और इसे भी अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि घी या बटर जो भी होता है इसे मिल्क में मिलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसे आप आसानी से मिला लो। आप चाहो तो हैंड ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हो। मैं स्पून से ही इसे मिक्स कर रही हूँ। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि इसमें अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा और इसमें हल्का हल्का ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा।
उसके बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें थोड़े भी लम्स नहीं हो और ये और ये आसानी से मिक्स होता चला जाए। तो आप देखेंगे धीरे धीरे ये गाढ़ा होता चला जा रहा है। जब ये इस कंसिस्टेंसी का हो जाएगा तब हम इसमें यूज़ करेंगे चिली फ्लेक्स हमें यूज़ करना है। तो आप घर की जो रेड चिली होती है उसके भी बीज को निकाल के यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे वन स्पून के अकॉर्डिंग चिली फ्लेक्स, उसके बाद हम यूज़ करेंगे ब्लैक पेपर और सॉल्ट यूज़ करेंगे। सॉल्ट को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यूज़ कर सकते हो और इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। वन मिनट के ही अंदर आप देखेंगे कि ये घोल जो है काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, आप देख सकते हो काफ़ी थिक हो चुका है। अब हम इसमें सारे pasta को ऐड कर देंगे, सारे वेजीज़ को ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। तो ये काफ़ी क्विकली आपका ये pasta recipe बनकर रेडी हो जाता है। तो ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा अपने घर पर। Thanks for watching.